इस महत्वपों बजेट के लिए मैं सभी देश्वास्यों को बधाई देता हूँ बित्त मंत्री निर्मला सितारमन जीव और उनकी पुरी टीम बहुत बधाई की पात्र है साथियों ये बजेट समाज के हर वर्ग को शक्ती देने वाला बजेट है ये देश के गाउं गरीब किसान को समरुद्धी की राहत पर ले जाने वाला बजेट है पिछले दस वर्षों में पचीस करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं इजो नियों बिडर क्लास बना है ये बजेट उनके ससक्ति करण की निरंतरता का बजेट है इन नवजवानों को अंगिनत नए आउसर देने वाला बजेट है इस बजेट से सिच्छा और स्कील को नई स्केल मिलेगी ये मिडर क्लास को नई ताकत देने वाला बजेट है ये जनजातिय समाच दलीत पिछणों को ससक्त करने की मजबूत योजनाओं के साथ आया है इस बजेट से महिलाओं की आर्थि भागेदारी सुनिस्षित करने में मदन मिलेगी इस बजेट से छोटे व्यापारियों, MSM इसको और की लगूत जोगों को उसकी प्रगति का नया रास्ता मिलेगा बजेट में मैनुफेक्चरिंग पर भी बल है, इंफ्रास्रक्चर पर भी बल है इससे आर्थिक विकास को नई गती मिलेगी और गती को भी निरंतरता मिलेगी साथियों, रोजगार और स्वरोजगार के अभूत पुर्व अवसर बढ़ ये हमारी सरकार की पहचान रही है आज का बजेट इससे और सुद्रुड करता है देश और दुनिया ने पियलाई स्कीम की सफलता देखी है अब इस बजेट में सरकार ने Employment Link Incentive Scheme की गोशना की है इससे देश में करोडों करोडों नए रोजगार बनेंगे इस योजना के तहत जीवन में पहली नोकरी पाने वाले युवा की पहली तन्खवा हमारी सरकार देगी Skill Development और उच्च सिख्षा के लिए मदद हो या फिर एक करोड नवजवानों को इंटरंशिप की योजना इससे गाउं के गरीब के मेरे नवजवान साथी मेरे बेटे बेटी देश की टॉप कमपनियों में काम करेंगे उनके सामने संभावनाओं के नए द्वार खुलेंगे हमें हर शहर, हर गाउं, हर गर एंटर्प्रिनस बनाना है इसी उद्देश से बिना गरंटी के मुद्रा लोन की लिमिट को दस लाग से बढ़ा कर बिस लाग रुपी किया गया है इससे छोटे कारवारियों, विशेश रुप से महलाओं दलीत, पिछडे, आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा साथियों, हम सब लोग मिलकर भारत को ग्लोबल मैनिफेक्टरिंग हब बनाएंगे देश का MSME सेक्टर मद्यमबर से जुड़ा हुआ है एक प्रकार से MSME सेक्टर की ownership मद्यमबर गही है और इसी सेक्टर से गरीबों को जादा से ज़्यादा रोजगार में मिलता है छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा एहम कदम है इस बजेट में MSME के लिए इस ओप क्रेडिट बढ़ाने वाली नई योजना का एलान किया गया है manufacturing और exports ecosystem को हर जीले तक ले जाने के लिए बजेट में एहम गोशना की गई है e-commerce, export hubs और food quality testing के लिए 100 units ऐसे कदमों से one district, one product भ्यान को गती मिलेगी साथियों ये बजेट हमारे startups के लिए innovation ecosystem के लिए देर सारे नए अवसर लेकर आया है space economy को बढ़ावा देने के लिए एक हजार करोड रूपय का fund हो angel tax हटाने का फैसला हो ऐसे कई सारे कदम इस बजेट में उठाए गए है साथियों record high capex economy का एक driving force बनेगा बारान नए industrial nodes देश में नए satellite towns का विकास और 14 बड़े शहरों के लिए ट्रांजिस प्लांज इससे देश में नए economic hub विक्सित होंगे और बहुत बड़ी संध्या में नयो रोजगार बनेगे साथियों आज defense exports records तरपर है इस बजेट में defense sector को आत्म निर्भर मनाने के लिए अनेत प्रावधान किये गए हैं आज पूरी दुनिया में भारत के प्रती आकर्षन बड़ा है और भारत में तूरिजम के खेत्र में नई संभावनाए बनी है तूरिजम खेत्र गरीब और मद्यम्वर के लिए कई अवसर लेके आता है इस बजेट में तूरिजम खेत्र भी विशेश बल दिया गया है साथियों एंडिये सरकार ने पिछले दस साल में ये सुनिशित किया है कि गरीब और मद्यम्वर को लगातार टैक्स से राहत मिलती रहे इस बजेट में भी इंकम टैक्स में कटोती और स्टेंडर्ड डिड़क्शन में भुद्धिक का फैसला लिया गया है टीडियेस के नियमों को भी सरल किया गया है इन कदमों से हर टैक्स प्यर को अतिरिक्त बचत होने वाली है साथियों देश के विकास के लिए भारत के पूर्वी छेत्र का संपोन विकास पुर्वो दय के विजन द्वारा हमारे इस अभियान को नई गती नई उर्जा मिलेगी हम पूर्वी भारत में कई महत्वपूर्ण इंफ्रासेक्टर जैसे हाइवेज, वाटर प्रोजेक्स और प्रावर प्रोजेक्स का निर्बान कर विकास को नई गती देंगे साथियों इस बजेट का एक बहुत बड़ा फोकस देश के किसान है अन भंडारण के लिए दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम के बाद अब हम वेजिटेबल प्रोडोक्शन क्लस्टर बनाने जा रहे हैं इससे एक और छोटे किसानों को फल्क सबजियों अन्य उपज के लिए नए बजार मिलेंगे बहतर दाम मिलेंगे तो दूसरी और हमारे मद्यंबर के लिए फल्क सबजियों की उपलबदता बढ़ेगी और परिवार के लिए पोशन भी सुनिस्टित होगा क्रिसिक छेत्र में भारत का आत्मन निर्भर बनना समय की मांग है इसलिए दलहन तिलहन की पैदावर बढ़ाने के लिए किसानों को मदद की गोशना की गई है साथियों देश में गरीबी समाप्त हो गरीब का सतक्ति करण हो इस दिशा में भी आज के बजेट में प्रमुग गोशना है की गई है गरीबों के लिए तीन करोड नए घर बनाना तै हुआ है जन जातिये उन्नत ग्राम अभियान सेक्चुरेशन एप्रोच के साथ पांच करोड आदिवासी परिवारों को मुलबुत सुविधाओं से जोडा जगा इसके अलावा ग्राम सड़क योजना पत्चीस हजार नए ग्रामिन छेत्रों को औल वेदर रोड से जोड़ेगी इसका अलाव देश के सभी राज्यों के दूर दराज गाउं को मिलेगा साथ क्यों आज का बजेट नए अवसर नई उर्जा लेकर आया है ये डेर सारे नए रोजगार स्वरोजगार के अवसर लेकर आया है ये बेटर ग्रोथ और ब्राइट फ्यूचर लेकर आया है आज का बजेट भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने के उस पूरी प्रक्रिया में कैटेलिस्क का काम करेगा विक्सित भारत की एक ठोस नीव रखेगा सभी देशवासियों को बहुत बहुत सुपकामना है प्रधान में जिन नरेंद्र मोधी को आप सुन रहे थे मोधी सरकार का बजट और फोकस किया गया है किसानों पर